तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए पॉडकास्ट में। और क्योंकि आपको हमारे कंट्री वाले पॉडकास्ट बहुत पसंद है तो आज हम अपने एक और बचपन के दोस्त को लेकर आए हैं अपने साथ। ये भाई आ, कुछ टाइम के लिए russia रहकर आए थे, इंटर्नशिप पे गए थे, तो इनसे हम जानेंगे russia के मज़ेदार किस्से। तो स्वागत है अमन भाई आपका।
क्या हाल है अमन के?
अमन जीजू के हाथ तो मिलाओ
Thank you.
अमन जीजू है हमारे।
हाथ मिलाना क्या सिस्टम है इसे?
भाई, हाथ मिलाना जरूरी है यार।
इससे पहले पॉडकास्ट में नहीं मिला एक भी।
भाई मैंने कहा नई चीज करूं कुछ।
ओ ये सही है।
और क्या,
तो अमन अमन जीजू को हम अगर जीजू बोले तो आप हैरान मत हो ना, ये हमारे जीजू ही हैं। <laughs> तो अमन जीजू बताओ यार, क्या सीन था russia में, आप क्यों गए थे, क्या करने गए थे, वो भी बताओ।
तू क्या करने?
और कितने से कितने टाइम तक गए थे?
के तो मैं बेसिकली अपने आइजैक मतलब कॉलेज के थ्रू एक आइजैक का प्रोग्राम था जिसमें क्रॉस कंट्री कल्चर के लोग, मतलब बहुत सारी कंट्रीज़ के लोग उस पर्टिकुलर एक जगह पर आते हैं, जस्ट लाइक अपना कल्चर वहाँ के लोगों को समझाते हैं। कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ के वहाँ पर टाई अप्स होते हैं, तो आप लाइक कुछ उन यूनिवर्सिटीज़ में जाकर जस्ट अपना कल्चर एक्सप्लेन करते हो, वो चीज़ें।
हिंदू कल्चर या Indian culture?
Indian culture, Indian culture तो
सरल भाषा में बोले तो वेलागिर्दी करना है अपना, एंजॉय एंजॉय करना है।
मतलब like most of the programs के अंदर मोस्टली लोग सिर्फ यही है कि अपना घूम भी आते हैं एंड थोड़ा बहुत अपना,
वेलागर्दी करते हैं मतलब।
तो हम लोग बस वो करने के लिए कॉलेज की तरफ से लाइक हम लोगों को एक चांस मिला था। तो मैं था और मेरी यूनिवर्सिटी से ही पांच बच्चे और थे।
अच्छा,
हाँ, तो हम लोग गए भी विंटर्स के टाइम में थे, बिल्कुल जनवरी, दो महीने का प्रोग्राम था मेरा, जनवरी से लेकर फरवरी तक, बिल्कुल एक्सट्रीम विंटर प्रोग्राम के अंदर। तो लाइक दो ऑप्शन थे, एक तो russia का था और एक इंडोनेशिया का था। तो मैंने फिर russia चूज़ कर।
इंडोनेशिया क्यों नहीं चुना भाई?
भाई मतलब ये समझ लो, मतलब हर चीज़ है कि ये russia में मज़ा ही आ सकता था लाइक।
नहीं, russia में मजा ही आता है।
<laughs> रशियंस के चक्कर में है तो फिर
तो भाई कितनी ठंड थी वहां पे उस टाइम, क्या टेम्परेचर था?
भाई मैं उन्नीस था जब मैं दिल्ली से निकला था और माइनस उन्नीस था जब मैं वहाँ लैंड हुआ था ऊफा में। तो ऊफा था, स्नोफॉल हो रही थी भाई पूरा, मतलब लाइक नॉर्मल वहाँ जैसे जब मैं बाहर निकला था ना तो पहली बार वो जो ठंड का पड़ा था ना झोंका एकदम से, वो सच में लाइक वो एक अलग था।
क्रेजी स्नोफॉल वगैरह हो रखी होगी।
लाइक आज से पहले कभी स्नो तो देखी नहीं थी, वहाँ एंटर करता स्नोफॉल भी हो रही थी और या इतनी इतनी पैरों तक स्नो थी। और मैं यहाँ से तो अपने नॉर्मल लेदर शूज़ पहन कर गया था, अब वहाँ पहुँचा, वहाँ पहुँचते सार सबसे पहले चीज़ शूज़ ख़राब,
लेदर अकड़ गई।
अकड़ गई बिल्कुल। वहाँ पे लाइक वहाँ पे इतने हार्श उसके टेम्परेचर के हिसाब से वहाँ के शूज़ चले नहीं, तो सबसे पहले शूज़ वहाँ लाइक ख़राब हुए सबसे पहले।
तो लाइक ये एक तो था, मतलब ठंड तो बहुत एक्सट्रीम। और कुछ कुछ ठंड के लिए ऐसे है लाइक जो मैंने सबसे ज़्यादा देखा माइनस फोर्टी वन देखा था।
माइनस फोर्टी वन, ओ भाई, तो वहाँ तो फ़ोन भी बंद हो जाते हैं।
नहीं नहीं, फ़ोन वोन है बिल्कुल कुछ नहीं बंद होता, सब अपना नॉर्मल चलता है, पूरी लाइफ नॉर्मल चलती है। हाँ ये है कि वो एक दो दिन पहले बता देते हैं कि यार ये एक्सट्रीम होने वाला है टेम्परेचर, तो ध्यान मतलब रख लेना अपना।
भाई माइनस फोर्टी वन तो अलग ही ठंड है।
तो उसके अंदर है लाइक क्या, मैंने पानी की बॉटल, अपने को तो कोई आइडिया नहीं, ठीक है। अच्छा वहाँ पे लोग वैसे पानी की बॉटल वैसे ख़रीदते नहीं है। अब हम लोगों को आदत है पानी की बॉटल ली, लेके बैग में रखी जस्ट अभी, और लेके निकला मैं अभी बस स्टॉप, दस मिनट के अंदर वो बर्फ़।
अरे भाई
तो मतलब ठंड इतने उस
भाई वहां पे तो फिर सिटीज का या घरों का जो ड्रेनेज सिस्टम होता है वो तो खराब रहता होगा, मतलब जम जाता होगा मोस्टली।
जैसे यहाँ शिमला में पानी जम जाता।
भाई वो लेकिन वो तो सेंट्रलाइज हीटेड होते हैं ना वहां के घर।
हीटर सेंट्रलाइज तो वो तो है, घर तो सेंट्रलाइज हीटर वगैरह वैसे लगे लगे होते हैं सब में, वो रेडिएटर्स वगैरह सारे घरों में वो लगे रहते होते हैं।
अच्छा, और घर कैसे होते हैं वहाँ, मतलब लोकेलिटी और वो सब कैसी होती है?
यार मतलब देख जहाँ मैं गया था ऊफा, तो वो इतना तो मतलब वो है नहीं ना लाइक कि डेवलप तो
वो कैसी सिटी है इंडिया के कंपेयर करें?
इंडिया के कंपैरिजन में मैं बोलूँगा जैसे तुम समझ लो हैदराबाद टाइप का एरिया है वो, लाइक कि अच्छा है, मतलब लाइक अच्छा है वहाँ पे, बट वो बिल्कुल जैसे कहते हैं ना मेन मेट्रो सिटी नहीं थी।
हैदराबाद तो अच्छी है। अच्छा,
जैसे मेक्सिको, मेक्सिको कह रहा हूँ तेरा ये मॉस्को, हाँ मॉस्को सेंट पीटरबर्ग जैसी जगह नहीं है उनकी, वो है लाइक कि अलग है। ऑल्दो इंडियंस बहुत है ऊफा के अंदर। ऊफा के अंदर यहाँ से वहाँ पे मेडिकल सस्ता है ना, मेडिकल कॉलेजेस सस्ते हैं, तो यहाँ से बच्चे वहाँ पढ़ने जाते हैं मेडिकल, तो वहाँ इंडियंस मतलब मिल जाते हैं। तो वैसे घर वर सारे नॉर्मल है, मतलब इतना ज़्यादा कोई वो नहीं है।
तो फिर बताओ फिर क्या, जैसे वहाँ गए तो क्या हुआ वहाँ पे, कहाँ रुके थे, क्या कॉस्ट पड़ी रहने की?
मतलब लाइक हमारे को तो फ्री अकोमोडेशन प्रोवाइड थी कॉलेज की तरफ से ही, तो होस्ट वगैरह तो सबसे पहले तो होस्ट ही लेने आया था।
एयरबीएनबी था?
नहीं नहीं, हाँ लाइक ये होस्ट मतलब लाइक वो भी होस्ट ही टर्म बोलते हैं आइजैक वाले भी, तो होस्ट फ्री होता है लाइक, तो वो उन्होंने होस्ट हमें फ्री प्रोवाइड किया हुआ था। तो वो जैसे पिक करने आया तो वो और अपनी उसकी फैमिली नॉर्मल फैमिली थी, वो उसके दो बच्चे और उसकी वाइफ, तो उनके साथ ही रहना होता। उसने एक कमरा दे दिया था कि बस ये कमरा।
तो उसके अंदर तो हाँ तुम पांच होते या फिर
नहीं नहीं, उस कमरे में मैं सिर्फ अकेला था पूरा। उसने कैबिन वगैरह मेरे को मतलब अलमीरा वगैरह सब दे दिया था अलग से अपना, कि अब इधर सामान रख लो अपना। वो अपना उसने मेरे को एक रूम दे दिया था, छोटा सा रूम था और एक फोल्डिंग बेड का टाइप का लगा हुआ था उसके अंदर। तो वो वहाँ पर अपना लाइक नॉर्मल रहना वगैरह वगैरह, खाना अलग से वो खुद से अपने ऊपर है, आप उनको प्रेशराइज नहीं कर सकते। वो अगर खुद देते हैं तो ठीक है, आप उनको नहीं बोलोगे कि भाई खाना ला के दो ऐसा।
तो ये है। और
तो वैसे वो लोग थे कैसे, फ्रेंडली थे वहाँ के लोग?
हाँ फ्रेंडली, मतलब लैंग्वेज बैरियर तो है ही, लाइक मतलब ना बिल्कुल नहीं।
इंग्लिश तो बिल्कुल नहीं बोलते वहाँ लोग।
उन फैमिली एक्चुअली में उनका रीज़न ये था कि वो कहते थे कि कोई आए तो हमारे साथ ऐसे बात करे तो शायद से हमारी इंग्लिश इंप्रूव हो जाए, मतलब हम थोड़ी बहुत बात करेंगे तो उनको उनका ये तरीका था कि वो ऐसे लो होस्ट को बुलाते थे ताकि वो इंग्लिश में कम्युनिकेट थोड़ा बहुत भी कर सकें। तो लाइक वो मतलब उनका मेन जैसे था कि इंग्लिश वगैरह सीख लो बस। बट फिर लाइक वहाँ पर एक प्रॉब्लम बस ये थी कि उनका था कि जैसे उनके छोटे बच्चे तो उनको ये था कि दस साढ़े दस से ना पहले तुम आ जाओ अपना, मतलब उसके बाद मतलब सुबह चाहे जितने मर्जी निकलो बट दस साढ़े दस बजे तक आ जाओ। तो हम लोग जो थे इंडियन ग्रुप था, मतलब छः सात लोग थे, तो हम लोगों ने मिल के फिर ये डिसाइड करा कि अपना ना एक अलग से अपार्टमेंट ले लेता हूँ। तो बुकिंग डॉट कॉम वहाँ पे ना वो है, तो बुकिंग डॉट कॉम के थ्रू हम लोगों ने अपार्टमेंट वहाँ पे ले लिया था थ्री बी एच के। और मेन चीज़ ये है कि इतना महंगा नहीं है, मतलब
इंडिया से बराबर ही है ना उनकी करेंसी?
हाँ करेंसी बराबर है ऑलमोस्ट।
वैसे क्या प्राइस रहता?
रुबेल है तो like one rouble is equal to one point two I N R, इतना one point two one point three I N R. तो हम लोगों को अट्ठारह हज़ार में अभी अट्ठारह हज़ार रुपये में हम लोगों को फोर्टी फाइव डेज़ के लिए अपार्टमेंट मिल गया था थ्री बी एच के।
सही है तो।
अट्ठारह हजार में बस
अट्ठारह हज़ार रुबेल, बस उसको तुम I N R में कन्वर्ट करो ज़्यादा, इतना बीस हज़ार रुपये के आसपास पड़ेगा।
सही है भाई, ये तो बहुत सही है।
पैंतालीस दिन के लिए। फिर
सब बढ़िया। बस फिर लाइक
तुम्हारे को क्या करना होता था,
कुछ भी नहीं, हम लोग तो वहाँ पे, अच्छा वहाँ पर हम लोग बस ये है कि
कह रहा कुछ नहीं, हम तो रहने गए थे ना, मोटिव था हम अट्ठारह हजार कमरा लेंगे, मोटिव वो था, वो हो गया।
बस लाइक हमारा बस कुछ नहीं, यूनिवर्सिटी जाके यूनिवर्सिटी के बच्चों को जाकर बस अपना कल्चर एक्सप्लेन करना कि लाइक जैसे प्रेजेंटेशन बना ली एक कि इंडिया के अंदर ये है, ये इंडियन स्टेट्स, इतनी स्टेट्स हैं, ये लैंग्वेज हम लोग बोलते हैं, ये कल्चरल ये सब चीज़ें हमारा है, ये अच्छी जगह है वहाँ पर।
क्या एक्सप्लेन करते थे?
तो बस लाइक मेनली यार वो
रोज रोज जाके यही करते थे?
हफ्ते में सिर्फ दो बार, बाकी दिन अपना जो करना है करो।
अच्छा,
चिल।
वो
और हफ्ते में पाँच दिन क्या होता था?
हफ्ते में पाँच दिन भाई, एक तो अब लाइक रशियन वोडका तो पीनी थी।
russia वोडका के लिए नोन है।
हाँ लाइक वहाँ पर russia, मतलब ये तो है रशियन वोडका सबसे मेन चीज़ है वहाँ की, लाइक अपना वो रशियन वोडका बनती है और सही है, मस्त सस्ती एकदम। हाँ एक तो हर दुकानों पे मिल जाती।
क्या नाम है भाई, क्या नाम है?
नहीं नाम तो है बहुत सारे हैं, लाइक वहाँ तो हम लोगों ने कोई भी लोकल उठा उठा के पी लिया, नाम तो अब उनके अपनी लैंग्वेज में लिखा है, बट सौ रुपये में मिल जाती थी, मतलब लाइक आधा लीट, लाइक आधी बॉटल और ये आधी बॉटल और ये
अद्धा जैसे क्या है,
आधा सौ
आधा
खंबा दो सौ, खंबा दो सौ रुपए का
रुपए में आधा। यहाँ के लोग चले गए तो पागल ही हो जाएंगे russia वोट सौ सौ रूबेल में।
हो ही रहे होंगे भाई, बता नहीं ढंग से।
सौ रुपये पर सस्ता है। लाइक वहाँ पे एक्चुअली में इंडिया के कंपैरिजन करेंसी तो सेम है बट वैसे बड़ा सस्ता है
अच्छा,
तो सिटी वाइज भी डिपेंड करता है या फिर वो जिस सिटी में हो तू था तो हो सकता है वो सस्ती हो, ऐसा भी हो।
यार। लाइक वो हो सकता है बट लाइक जैसे कन्वीनियंस को स्टोर होता है ना, सेवन इलेवन है वहाँ पर भी, तो वहाँ पे अब चीज़ों का प्राइस तो स्टैंडर्ड ही होगा। लाइक मुझे नहीं लगता कि मॉस्को में या सेंट पीटरबर्ग में आकर वो चीज़ का प्राइस चेंज हो जाता होगा, तो वैसे नॉर्मल प्राइस सेम रहता है।
तो इतना कोई फ़र्क नहीं है। प्लस वहाँ का लाइक अपना हमारे को तो चल इतना कोई फ़ायदा नहीं होता था, बट वहाँ पे तो गवर्नमेंट भी देती है कि लाइक अगर आप स्वाइप करवाओ ना तो लाइक जो आपका बिल होता है उसका आधा गवर्नमेंट पे करती है, आधा ये लोग।
हर किसी के लिए?
हर किसी के लिए सर्टन एक लिमिट होती है कि अगर आप उससे ऊपर स्पेंड करते हो ना तो वो तब नहीं, बट अगर उससे नीचे करते हो तो आधा गवर्नमेंट देती है, आधा वो देती है।
यार ये क्या सिस्टम है? और कितना होता था ये पता है वैसे?
नहीं, इस लिमिट का नहीं पता यार। वहाँ पे एक्चुअली में पॉपुलेशन को बढ़ाने के लिए वो लोग बहुत कुछ चीज़ें करते हैं। एक ये है कि जैसे अगर आपका एक बच्चा है तो पूरा आप पढ़ाई उसको आपको स्पॉन्सर करनी पड़ेगी, दो है तो फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगी, तीन बच्चे हैं तो पूरा गवर्नमेंट स्पॉन्सर कर देगी।
अरे
ये तो तगड़ा है, वहां तो बच्चे ही बच्चे करते रहो।
वहाँ लैंड लैंड ज्यादा है और वहाँ लोग नहीं,
लोग नहीं है ना, लैंड ज़्यादा।
इसलिए वहाँ पढ़ाइयाँ सस्ती कर रखी हैं ताकि टूरिस्ट लोग आके यहाँ पे पढ़े।
इसलिए ही तो रशियन लड़कियां दिखाते हैं कि यहाँ आओ।
चलें क्या फिर?
अरे मैं कह रहा हूँ चले जाओ।
वहाँ बिना शादी के बच्चा नहीं है तो तुम मत जाओ।
अबे वहाँ की लड़कियां आजकल अपना हिंदू कल्चर भी फॉलो कर रही है, एक रशियन बहू ले आते हैं दोनों भाई।
हाँ और क्या, रशियन बहू भाई घर वाले मना भी नहीं करेंगे, नू कहेंगे घर वाले नू कहेंगे सही है अंग्रेजन ले आया।
रशियन बहू में साले मोहल्ले वाले ज्यादा इंटरेस्ट लेंगे।
सही तो है, मुंह दिखाई में ज्यादा पैसा मिलेगा।
साले आते रहेंगे किसी ना किसी बहाने पड़ोसी।
मुंह दिखाई में सौ मिलते थे तो हजार मिलेंगे।
हमें तो हजार ही मिले भैया हमारे घर में।
नहीं तो तेरे को तो जाना चाहिए वहाँ पे, तो है ना लाइक लड़कों के अकॉर्डिंगली लाइक लड़कियों की पॉपुलेशन ज़्यादा है वहाँ पे, लड़के कम है वहाँ पे, तो तेरा
हाँ
ये तो बहुत सही बात है, मेरा इनका भी अच्छा है आपका भी अच्छा ही है।
सेटिंग हो जाएगी।
ये तो शादीशुदा आदमी
तो शादी हो गई भाई।
अरे तो ट्रिप पे एज अ कपल भी रहे तो अच्छी जगह है russia. क्यों
<laughs>
कह रहे ट्रिप पे ऐसे कपल रहे। <laughs>
बल्कि ये बोल जब उस टाइम ये मैरिड नहीं था तो इसलिए फन ले करने क्या होगा। ये स, ये
कह रहे? हाँ यही किया था।
कह रहा फन कुछ खास नहीं, दिन में पांच थे, रात को दस लोग होते थे उसी फ्लैट। कह रहा नहीं ग्यारह।
नहीं फन,
क्या सीन है भाई वहां पे, मतलब अगर रशियन गर्ल्स को पा, पार्टी वार्टी करी, क्लबिंग का बताओ पहले तो।
हाँ क्लबिंग मतलब लाइक जब हम लोग जब पहुंचे थे ना तब तब प्रॉब्लम हम लोगों ने क्लबिंग इतनी करी नहीं थी क्योंकि वहाँ पे ना रशियन माफिया का बहुत है एक्चुअली में है।
ओ उस स्टेट में क्या है?
हाँ मतलब रशियन माफिया का यार वहाँ पे एक तो ये चीज़ है कि लाइक जब हम पहुँचे थे ना तो वो चीज़ हमें समझा दी थी कि ऐसे अगर लोग दिख जाते हैं ना तो उनसे दूर रहना है आपने, कोई बहस नहीं करनी, कोई कुछ है, कोई भी बंदा ब्लैक जैकेट्स में, बिल्कुल लेदर जैकेट्स में प्रॉपर, और वो मतलब कहता है टैटू वैटूज अगर बहुत बने हो ना तो उनसे दूर रहो, उनसे कोई भी भसड़ मत करो, और उनके सामने शो ऑफ करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि तुम्हारे पास आईफोन है, ये है वो है, कुछ नहीं। तो एक तो उनसे था कि उनसे बच कर रहो, तो इतना ना क्लबिंग वगैरह इसलिए हम लोग इतना नहीं, हमारा बस ये होता था कि यार बस पार्टी। अब अच्छा हमारा पूरा आइजैक वाला जो ग्रुप था, रशियन जो लोग थे उसके अंदर मोस्टली मोस्टली रशियन लड़कियां, वो और भी कुछ कुछ कंट्री, ब्राज़ील से थे दो तीन लोग, मोरक्को से दो तीन लोग थे, तो वो लोग सारे हम लोग मिलके ना वहीं पे अपने रूम में पार्टी कर लेते, जो होना था तो उधर ही हो जाता था।
हाँ क्या क्या होता था?
<laughs> मतलब
कह रहा वो उधर ही है, वो यहाँ नहीं है।
मतलब लाइक बड़े अलग अलग किस्म के, तो मतलब एक किस्सा जो मैं बताता हूँ, हम लोग पहले हम लोगों ने सारे इंडियंस ने ना सोचा कि हम लोग स्ट्रिप क्लब जाएंगे।
ठीक है,
ऑनलाइन पूरा सर्च कर लिया कि हाँ लाइक ये वाला स्ट्रिप क्लब है, इसके रिव्यूज़ अच्छे हैं, यहाँ चले जाते हैं, कोई वो नहीं है। तो वहाँ हम पहुँचे, वहाँ पहुँच के हम लोगों ने हज़ारों हज़ार रुपये रुबेल की एंट्री थी वहाँ पर, जिसमें सिर्फ एंट्री आपने करना है। एंट्री कर लिया। अच्छा एंट्री करते टाइम ना हमने एक कसम खा ली कि यार एंटर करेंगे ना, एंटर करने के बाद और कोई खर्चा नहीं है, बस एक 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 ड्रिंक ले लेंगे, सिर्फ एक्सपीरियंस करना है, ठीक है, उसके बाद अपना बाहर निकल जाएंगे। अब वहाँ पहुँचे, अभी पहले एक एक ड्रिंक जस्ट ली है अभी, ठीक है, वहाँ पे आई, वहाँ से यहाँ से लड़की आई, वहाँ से लड़की आई, ठीक है। अब कान में आकर ना सबने पहले सोच रखा है कि भाई सख्त लौंडों के तरीके से कोई कुछ नहीं बोलेगा, कोई एक्स्ट्रा सर्विस नहीं लेनी, वहीं बैठे रहना, सिर्फ एक एक ड्रिंक लेकर। वहाँ से एक लड़की आई, एक लड़की ने आके, एक लड़का फ्रेंड था अभय नाम का, उसका कान में आके कुछ बोला, सु, सु, सु।
बोलना कुछ नहीं है, सिर्फ देखना है।
वो मिनट से पहले उठ कर गया, कह रहा भाई मैं जा रहा हूँ,
<laughs>
अरे तेरी मन कर गया उसका, बड़ा कच्चा खिलाड़ी है।
प्राइवेट सर्विस में चला।
कैसे थे मतलब गर्ल्स वगैरह सुंदर थी?
बड़ा बहुत सुंदर, मैं बता रहा हूँ भाई, वो परफ्यूम आज तक ना भूला इंसान, तो परफ्यूम लगा रखा था।
और कैसा था अंदर माहौल? एक शो था, एक पोल था या क्या था?
ए, जैसे लाइक पहले तो एंटर करते सारा सारे एक तो लड़कियां लाइक ताली मार के आपकी लाइक welcome करेंगे सब चीज़ें, और तीन चार पोल लगे हुए थे जिसके अंदर ये है कि वो मतलब फ्री मतलब टाइम टू टाइम आपके डांस आपका होता रहता है, लाइक वो है।
बदल बदल के
उसके बाद लाइक आपका म्यूजिक वगैरह चलता रहेगा, एंड फिर मेनली उनका बस काम ये हो जाता है कि फिर जो आके ना जस्ट वो उसके लिए होता है कि चले आप मतलब प्राइवेट सर्विस ले लो, प्राइवेट लैप डांस ले लो, वो
प्राइवेट शो ले ले,
कितने का ऑफर करते हैं private show?
चीज़। Fifteen hundred rouble का था मेरे को मतलब वगैरह, तो वो भी सही है, मतलब ज़्यादा महंगा नहीं है।
तीन हजार रुपये।
और वहाँ पे
तीन नहीं लाइक सत्रह सौ
और वहां आप टच नहीं कर सकते ना स्ट्रिपर्स को।
नहीं, टच कर सकते हो।
जब वो तुम्हारे टेबल पे आई थी, तो ये कह रहा टेबल पे आके किया ना उन्होंने, जब तेरे दोस्त के कान में बोला।
हाँ जी हाँ
परफॉर्म तो टेबल पे नहीं करती ना, उसके लिए तो अलग से ले जाना।
प्राइवेट
हाँ, उसके लिए परफॉर्म लाइक जो उनका वो जो लाइक जो नॉर्मल परफॉर्म वाला होता है जो पाँच दस मिनट का वो वो करके बस उसके बाद फिर वो अपने अपने रूम में। बाकी वैसे आप अंदर जाकर आप टच कर सकते हो, बाकी वैसे और कुछ।
ट्रेलर उसको वो बाहर दिखाती है पाँच पाँच मिनट का, फिर अंदर जाके
हाँ जी हाँ जी, फिर अंडर तीन मिनट का, तीन मिनट की मूवी है, तीन मिनट
तीन मिनट की मूवी है,
मूवी क्या बोल रहा है
की थी, पंद्रह मिनट की थी।
बाहर ट्रेलर है पाँच मिनट की।
साले, थोड़ी बन रही है।
अच्छा भाई ये तो तो बढ़िया थी रशियन, सारी ऑल रशियन, कुछ ब्लैक्स भी थी ऐसा कुछ?
अरे वॉच नहीं नहीं, सिर्फ रशियन, सारे सारे रशियन,
वहां पे ब्लैक्स हैं वैसे russia में?
या इतनी नहीं दिखी, वो नहीं दिखी,
नहीं, लड़के भी पूछ रहा हूँ मैं, लड़के ब्लैक्स कम, ब्लैक कम्युनिटी।
नहीं ब्लैक कम्युनिटी नहीं इतनी नहीं देखी मैंने,
भाई वैसे हिंदुइज्म भी तो फॉलो करते हैं वहां पे बहुत सारे लोग।
मतलब मैंने इतना नहीं देखा। जो भी होगा ये इंडियंस ही जाके बसे होंगे वहाँ पर तो फॉलो कर रहे होंगे, वैसे नहीं। वैसे मतलब मोस्टली वहाँ पे मोमडन्स हैं लोग, इस्लामिक कंट्री है तो वहाँ पे जहाँ पे ऊफा पे रुके थे उसको लाइक जैसे मतलब कह सकते हैं ना कि ऊफा एक सिटी थी और उसकी स्टेट बलोचिस वो कुछ का कुछ था I guess, तो वो भी मोमडन वही थे, तो वहाँ पे मॉस्क वगैरह ही मेनली थे।
तुमने फोर्टी फाइव डेज में क्लबिंग व्लबिंग बिल्कुल
नहीं करी क्लबिंग वगैरह वहाँ पे, मतलब पार्टीज लाइक दो एक्सट्रीम है, एक तो लाइक मतलब जो बिल्कुल ही नेक्स्ट लेवल गन वाली पार्टियां हैं, ठीक है, हाँ लाइक गन वाली पार्टी,
पार्टीज कैसी होती है? गन वाली पार्टी में भी गए?
गन वाले का सीन क्या है, मतलब गन गन
कहाँ थी, क्या था?
गन वाली
गन मतलब लाइक गन वाली पार्टी मतलब कि जहाँ पे
लोग गन वन लेके आ रखे हैं, गैंगस्टर्स की पार्टी।
वो तो है, वो तो गैंग, वो तो लाइक रशियन माफिया वाली पार्टी वो उसमें नहीं, लाइक गंद मतलब लाइक जिसमें गंद बोल रहा हूँ, गंद
गंद कह रहे हैं वो,
मुझे गन
मुझे भी मुझे भी गन ले।
नहीं नहीं गंद गंद,
अच्छा, गंद वाली पार्टी सुनाओ, कहाँ थी, क्या था वहाँ पे,
तो लाइक
कितना एक्सट्रीम गंदा चले जाते हैं वो।
मतलब यार वो गंदा मतलब मैं तो उसको मैं बोल रहा हूँ उल्टे उल्टे ही है वो, उसके अंदर तो लाइक हमने भी मतलब ये वहाँ पर एक चिरनी कोफ का एक जगह है ऊफा के अंदर, कोफका, हाँ उधर उस जगह के अंदर लाइक क्लब थे, तो हम लोग उधर गए थे।
कहाँ पे थी वो? चिरनी कोफ का।
वहाँ पे ये था कि लाइक आपका आप खुद अपनी bottle, B Y O B वाला सीन था, खुद अपनी बॉटल आओ, बस टेबल है, खाने पाने वाला सीन और म्यूजिक चलता है,
और रेट्स कैसे हैं अंदर अल्कोहल के और खाने पीने के?
बस सस्ता है। मैं बता रहा हूँ ना लाइक कि अल्कोहल वगैरह वैसे जो इम्पोर्टेड दारू है वो महंगी है, बाकी रशियन वोडका, रशियन सारी दारू सारी सस्ती है, कोई उसमें वो नहीं है। तो लाइक उस टाइम पर एक तो उस टाइम पे इतना कोई पीने वाला अगर होता नहीं था, बट मैंने उस दिन सत्रह शॉट पिए थे वोडका के, सत्रह शॉट।
तो तो आप पैदल घर ही नहीं आए होगे।
दो नहीं भाई, उसके अगले के दो दिन मेरे को अच्छे से याद नहीं है <laughs> अगले दो दिन बिल्कुल नहीं। उस जो उस टाइम पर अच्छा और पी लाइक मतलब कुछ खाया नहीं कोई कुछ नहीं, तो और उसका लाइक hit
खाना कैसा मिलता है वहाँ? वेज मिलता है, क्या मिलता है?
नहीं, वेज बहुत कम है, नॉन वेज है बेसिकली।
चिकन।
चिकन गरीबों के लिए है वहाँ पर, then बीफ हैम वगैरह वो वाली चीज़।
अमीर क्या खाते हैं? अच्छा
लाइक चिकन वहाँ पे कंसिडर ये किया जाता है कि लाइक गरीब लोग चिकन खाते हैं <laughs> जिनके पास मतलब वो नहीं है।
अच्छा
वहाँ हम लोग मतलब लाइक चिकन ही खाया था। वैसे वहाँ बीफ ये हैम वगैरह सब ये नॉर्मली ये मिलता है, वेज के इतने कोई खास ऑप्शन नहीं होते थे।
अच्छा, तो भाई पार्टी पे वापस आ, क्या था वो, क्या क्या रहा वहाँ?
तो भाई पार्टी का बताओ, गंद क्या फैल
तो लाइक वहाँ पे जैसे मतलब लाइक अब मैं एक ही अपने दोस्त का किस्सा सुना देता हूँ। लाइक तो एक दोस्त हमारा लाइक बड़े उससे ना एक लड़की के पीछे पड़ा हुआ कि यार काश ये पट जाए, ये पट जाए।
ठीक है।
तो थ्रू आउट you know उसको कोशिश करता रहा, उसने इतना कोई वो नहीं डाला, कोई घास वास नहीं डाली। अब हार के उसने दूसरी लड़की से बात करने की कोशिश करी कि वो पटवा दे, ठीक है। अब उसी पार्टी के अंदर रात को दो ढाई बजे का टाइम, ठीक है, वो उससे बात कर रहा कि यार ये मेरा है तो इससे बात करवा दे, मैं इससे अच्छा, मैं इसको लाइक करता हूँ और इंडियन ही वो। और वो दो ढाई बजे के आसपास वो लड़की, हम लोग निकल रहे हैं, वो लगा वैसे उसके साथ उसने पूरी ऐसे मतलब लाइक मैं बोल सकता हूँ ना गलत, हाँ, तो पूरा मतलब उसने अपना हाथ डाल रहा हुआ अंदर, वो उसको पूरी फिंगरिंग कर रहा है, वो अपने मजे ले रही है। मतलब गया उससे बात करने के लिए ये था कि हाँ लाइक कि भाई तू इससे पटवा दो, और उसके साथ लगा हुआ है।
पूरे तेरी फिंगरिंग कर रहा मतलब।
अरे सब और हाँ अरे वहाँ पे मतलब लाइक ये वाले मैं बता रहा हूँ, वहाँ पे लाइक इतने कोई मतलब इतना कोई प्रॉब्लम वो वहाँ ना ऐसे कोई मतलब इतना वो कल्चर बोल लो या कुछ कर लो, वहाँ पे इन चीज़ों पे ना इतना कोई वो नहीं।
अच्छा उरे क्लब में लाइव ये तो टाइगर है कोई।
और क्लब्स में सिक्योरिटी गार्ड्स नहीं होते जस्ट
हाँ गार्ड्स वगैरह हो सकता है, अगर आप बदतमीजी मत करो, आप अपने दो बंदे कुछ भी कर रहे हो, लगे हुए हो, कुछ भी कर रहे हो, उनको उससे कोई मतलब नहीं। हाँ अगर किसी से बदतमीजी कर रहे हो, कोई किसी का हाँ कुछ फोर्सफुली कुछ कर रहे हो, तब वो आकर बीच में मतलब
फोर्सफुली कुछ कर हो रहा है,
अच्छा लड़कियां वैसे फ्रेंडली है वहाँ बात करो तो, या फिर थोड़ा एटीट्यूड रहता है?
मतलब देखो मतलब ठीक है, मतलब मतलब हाँ मतलब हाँ जो मतलब हमारा जैसा आइजैक वाला ग्रुप था उसमें ना इंग्लिश बोलती थी बाकी
इंग्लिश बोलती है वो?
नहीं वहाँ की जो लोकल्स थी
वैसे
लोकल से इंटरेक्ट करा तुमने?
लोकल से लाइक जैसा मैं बता रहा था कॉलेज जाते थे तो कॉलेज के अंदर तो फिर लाइक वो लड़कियां होती थी तो उनसे जैसे बात बात करो लाइक वो तो इंग्लिश थोड़ी बहुत समझ जाती थी बाकी
प्रोजेक्ट के बहाने।
तो
साले के माइंड में ये चल रहा है प्रोजेक्ट के बारे में बात
ये इसने
साले ये बात करेगा प्रोजेक्ट के बहाने तो क्या बात करेगा,
इसने पूरी आइटनरी बना ली कि मैं ये ये करूँगा।
करूंगा।
जो सिलेबस में नहीं है उसका प्रोजेक्ट पूछ लेगा लड़की से कि बस बात हो जाए। हाँ भाई फिर
तो हाँ लाइक फ्रेंडली तो होती है लाइक कि जैसे कि आके हाँ चलो आपको अपना इंस्टाग्राम हैंडल बता दो लाइक क्या है, ठीक है। तो लाइक वैसे नहीं वहाँ पे जैसे एक we we chat है, नहीं वी के है वहाँ पे, वी के, हाँ लाइक उनका सोशल मीडिया अपना russia का, तो उसकी लाइक आईडी सबसे पहले वो होता है कि सबसे पहले उसकी आईडी शेयर कर लो वी के की, ठीक है।
व्हाट्सएप जैसा।
तो सबसे पहले पूछते हैं कि वी के की आईडी बता दो आप अपनी, फिर वी के की आईडी पे मैसेज वगैरह।
तो भाई आपको कितनी वीके की आईडी मिली?
मेरे को लगा अपने लाइक हाँ मिली मतलब पाँच छः मिली, लाइक मैं बोला ज़्यादा नहीं मिली यार मैं लाइक मैं उन शरीफों में था फिर भी, बट अब मेरे
ये शरीफ है, पांच पांच वीक की आईडी शरीफ में आ रहा है
यार तो उतने दी ना मैंने, आगे से कोई बात नहीं
भाभी जी देख रही है वैसे पॉडकास्ट।
कोई।
हाँ फिर
तो हाँ लाइक हाँ हमारे में ऐसा भी था लाइक कि एक जैसे हम लोगों को अलग अलग अलग, जैसे मेरे को एक यूनिवर्सिटी मिली थी और हमारे में से एक था जिसको स्कूल मिला था, तो तुम ये समझ लो उसको टेंथ नाइन टेंथ ने उसने उसने एक लड़की पटा ली, मतलब वो कॉलेज के यहाँ पे जिस आपका होटल मैनेजमेंट के फर्स्ट ईयर में था, तो वो खुद भी उन्नीस साल का होगा, तो उसने पटा ली लड़की वहाँ पे स्कूल की लड़की, ठीक है।
स्कूल की।
मतलब उसने करे थे लाइक सबसे मजे में से सबसे ज़्यादा मजे उसने करे थे।
हाँ
अच्छा।
वो अलग वहाँ से लाइक वो लड़की, एक तो वो लड़की लाइक अच्छा खासा पैसे वाली थी, उसको कहती कि लाइक तुम ये प्रोजेक्ट सैटरडे संडे हम लोग वहाँ से, वो लोग गए ऊफा से सेंट पीटरबर्ग, वो उसका ट्रिप भी मार गया, वो गया सेंट पीटरबर्ग।
अच्छा,
सेंट पीटरबर्ग में दो दिन पूरे फुल एंजॉय करके जब वो आया ना तो यहाँ से ना उसके दोनों गोडे छिले हुए, तो हाँ लड़के के।
लड़के के
तो हमने कहा भाई तू ऐसा क्या कर, भाई कह रहा लाइक उसी पोजीशन पे बैठ के कह रहा मजा उसको उस पोजीशन पे आ रहा था और मेरे कह रहा गोडे छिले।
अरे तेरी ये ये कौन सी
अच्छा, अरे क्रेजी भाई, तुम्हारे साथ तो एक चीता लड़का मजे ले गया।
कोई टाइगर है?
और पता नहीं लाइक वो को लाइक रशियन लाइक वहाँ यहाँ इंडियन को उसको इतना यहाँ पे नहीं भाव मिला, बट वहाँ जाके उसको बहुत सारी लड़कियों ने भाव डाला। हो सकता है उनके हिसाब से बड़ा सुंदर होगा, बट यहाँ के हिसाब से उसको भाव नहीं इतने मिलते थे जितने उसको वहाँ जाके भाव मिले थे।
अरे बढ़िया यार, ये तो सही चीज
दिल्ली कह रहा है यार ये सही है।
ये गंद क्या था इस पार्टी में? गंद के बारे में तो बताओ, क्या गंद हो रहा था?
यार मतलब लाइक यहाँ पे इंडिया में ऐसी पार्टी नहीं देखी ना, लाइक जहाँ पे खुले में मतलब चल रहा है, लाइक जिसको जो करना है वही मैं बता रहा हूँ, जिसको जो करना है करो। लाइक मैंने ये वाली चीज़ देखी, हो सकता है और भी लोग पूरा ही पूरा करना शुरू कर देते होंगे वहाँ पे।
तो वो क्लब था या क्लब क्लब टाइप था या कैसा ओपन कैफे टाइप था?
नहीं मतलब क्लब टाइप का मैं कहूँगा, क्लब है प्रॉपर, जैसे आपका गाना डीजे वीजे अपना सब चल रहा है, वो जो लाइक वो सब है अपना। लाइक बाकी लाइक जो है नॉर्म, हाँ इंग्लिश म्यूज़िक है वहाँ पर।
म्यूजिक इंग्लिश सुनते हो?
एक हमारा इंडियंस वो लाइक वो अरे जिमी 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 आजा आजा, ये गाना वहाँ पर इतना फेमस है।
है,
हाँ इतना फेमस है यहाँ पर, लाइक वो इंडियंस को देखकर ना वो ये गाना गाना शुरू कर देते हैं,
आजा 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 जिमी जिमी।
पता नहीं क्यों, बट वो इंडियंस को देख के ना उनको लाइक उनको बोला ना इंडिया से आया तो एक तो ताजमहल, एक ये गाना।
और गोवा भी तो बहुत पसंद है उन्हें रशियनों को।
गोवा तो ले गया।
गोवा में ही पड़े ना आधे टाइम तो अपने देश से ज्यादा तो। <laughs>
यहाँ पे ये है ना लाइक यहाँ पे उनको वेदर थोड़ा सा वैसा मिल जाता है, वहाँ पे तो वेदर वही रहता है, ठंडी रहती है, तो अगर उनको कभी कुछ होता है तो फिर यहाँ ज़रूर आते हैं। हमारा लाइक रशियन फ्रेंड्स उसके बाद जब मैं इधर आ गया तो उसके बाद लाइक दो तीन रशियन फ्रेंड्स जो थे ना वहाँ से यहाँ आए थे, तब लाइक गोवा वगैरह वो तब सब उनका वो था, गोवा तो घूमने घूमना
हाँ।
ये तो फेमस है वहाँ पे। भाई तुम्हारी जहाँ तुम रह रहे थे आसपास कोई वो नहीं थे इंडियन रेस्टोरेंट या कुछ या कुछ उस टाइप के?
थे। इंडियन रेस्टोरेंट थे हम लोग, लाइक बेसिकली वो बंदा केरल का था, तो इंडियन रेस्टोरेंट उसने अपना खोल रखा था, बट हम लोग सिर्फ एक बार गए थे, खाना थर्ड क्लास था, एक्सपेंसिव था, समोसा दो सौ रुपये का था, बाहर के ऐसे कि चिकन की बकेट मिल जाती है दो सौ बीस रुपये में, वो एक समोसा
ये साले गोरों को चूतिया बना रहा होगा वहाँ पे, दो सौ का बेच रहा है, इंडियंस को सस्ते दे साले।
वह बहुत महंगा। और बिल्कुल लाइक सेंटर में उसका ये था कि लाइक सेंटर में उसने खोल रखा, सेंटर में एक गस्तीनो दीवार करके जगह थी, वो जो सेंटर है समझ लो सी पी दिल्ली का, वहाँ का वो सेंटर है, बिल्कुल बना भी वो उसी तरीके से हुआ है लाइक कि सर्कल टाइप के अंदर। वहाँ उसने अपनी दुकान खोल रखी थी, वहाँ जाकर हम लोगों ने सिर्फ एक ही बार खाना खाया था, और वही मैं बता रहा हूँ, एक तो टेस्ट भी थर्ड क्लास, ठीक है, और उसके बाद लाइक महंगा तो अलग,
अच्छा भाई, पार्टीज में ड्रग्स वगैरह भी चलते हैं फुल क्या,
ड्रग्स है खुले में चलते हैं
खुले में पाउडर वाउडर
कोक वगैरह?
को मतलब लाइक अब मुझे वो नहीं पता कि कौन सा क्या क्या होता है ड्रग के अंदर, बट हाँ लाइक लोग जैसे लाइक ले रहे होते हैं ओपनली वहाँ पर।
जैसे यहाँ सिगरेट चलती है वहाँ पे लाइनें खिंच रही थी, लाइनें।
ऐसे।
हाँ <laughs> हाँ
स्निफ स्निफिंग हो रही थी,
Not
पर्चा वर्चा भी खा रहे होंगे वहाँ लोग।
अब पर्चा ना मेरे को पता, हाँ ये पता है कि लाइक ये जैसे पाउडर वगैरह हुआ है लोग खींचते हैं खुले में। वहाँ पे एक्चुअली में ना दो तीन दिक्कत है। एक तो ना जैसे वहाँ पे एक लड़कों के लिए जैसे आर्मी ज्वाइन करना कंपलसरी है उनको, लड़कों को आर्मी ज्वाइन करनी है। आप जैसे आप हमारी इस एज में ट्वेल्थ आप क्लियर कर देते हो तो सत्रह अठारह साल में उनको आर्मी ज्वाइन करनी कंपलसरी है।
लेकिन वो कुछ साल सर्व करना होगा ना।
हाँ वो कुछ कुछ साल वो मैंडेटरी आएगा, पाँच छः साल सर्विस करना मैंडेटरी है। या फिर आप ऐसे या तो आप पढ़ाई में लग जाओ, या तो आप बैचलर्स कर लो, मास्टर्स कर लो, वो नहीं फिर छेड़ेंगे आपको, तो वो वो भी नहीं करना उन लोगों को, ठीक है, इतना पढ़ाई का भी शौक नहीं है उनमें से।
अच्छा
तो वो सारे तेरह चौदह साल की उम्र में नशे में लग जाते हैं, ताकि लाइक पहले वो उस टाइम पे जब मेडिकल होना हो तो अनफिट हो जाए उसके अंदर। तो मोस्टली इसी वजह से ना लाइक यही कहते हैं कि यही एक रीज़न है कि रशिया में ना वो पॉपुलेशन का डिफरेंस है कि लड़के की वहाँ पे कहते हैं कि लड़कों की मीडियन एज जो है ना वो चालीस साल है, चालीस साल में मर जाते हैं वो लोग, क्योंकि वो इतना नशे में आ जाते हैं ना, लाइक वोट का नशा इतना वो करते हैं, और लड़कियों को इतना होता नहीं है वहाँ पर, क्योंकि लड़कों इस वो आर्मी ज्वाइन करना वो डर है, क्योंकि लाइक आर्मी की लाइफ टफ है, ठीक है।
ओके,
अब जैसे आजकल तो फिर यूक्रेन की लड़ाई चल रही है वहाँ पे,
भाई ये तो अलग ही चीज़ है कि वहाँ कंपलसरी है हर।
कंपलसरी है वहाँ पर ये वाली चीज़।
ये कुछ कंट्रीज में है,
ये इजराइल में भी है ना शायद।
हाँ
हाँ
कोरिया में भी है ये I guess.
तो उन चीज़ों में वो कंपलसरी, तो वहाँ पे इसलिए लोग ना मतलब बचपन से वो शुरू हो जाते हैं नशा, तभी वहाँ के वोट का लाइक सस्ते में वोट का मिल जाती है बच्चों को, वहाँ से ले लो वोट का। मतलब जैसे लाइक ये है कि वहाँ से बहुत सारे लोगों ने हमें अप्रोच करते थे या लाइक वोट का ले दो वोट का, क्योंकि उनको जैसे वो तो अंडर एज था नहीं मिलती थी, तो वोट का ला दो, वोट का दिला दो, तो तो लाइक वो है
यूनिवर्सिटी के बच्चे की बात कर रहा है
वहाँ वैसे जनरल स्टोर्स पे दारू मिल जाती है जैसे सेवन इलेवन हो गया।
सारे सारे नॉर्मल। वहाँ पे दारू नॉर्मल ही मिलती है वहाँ पे। लाइक मैं बता रहा था जैसे वहाँ पे लोग पानी नहीं पीते, वहाँ पे लोग ये बियर, जैसे नॉर्मल दिनों पे अगर प्यास लग रही है तो बियर पी लो। अब बियर लाइक दस बारह लाइक उसकी जैसे पानी की बॉटल पचास रुपये की है एक लीटर की, पानी महंगा है वहाँ पर इंडिया के हिसाब से, यहाँ बीस रुपये का मिल जाता है, वहाँ पचास रुपये का, वहाँ चालीस रुपये की बियर मिल जाती है। तो बंदा भाई एक लीटर पानी को खरीदेगा, बियर खरीदेगा। वहाँ दिन में लोग शुरू हो जाते हैं, बियर नॉर्मल है और पीनी है तो फिर रात को वोडका पी लो, हार्ड ड्रिंक पी लो, वो रात का काम है, दिन में बियर है।
भाई। वहाँ पे तुम रहे थे तो तुमने कोई गाड़ी वाड़ी भी ली थी?
नहीं
नहीं ली थी? क्या सीन है गाड़ियों का वहाँ? लोग वैसे लग्जरी लाइफ जीते हैं, प्रेफर करते हैं महंगी महंगी गाड़ियाँ, महंगी महंगी चीज़ें, या फिर क्या रहता है?
यार लाइक वहाँ पे वो है लाइक जिसको कहते हैं ना इनकम इनइक्वालिटी है ज़्यादा, लाइक कि जैसे जो वहाँ पे एक तो वो है ना क्या कहते हैं डेमो डेमोक्रेसी तो है नहीं लाइक तो है वो तो वो जो वो कहते हैं ना वो पुतिन के आसपास वाले जो लोग हैं वो जहाँ जहाँ जगह पे जो रहते हैं ना वो लग्जरी उसके अंदर है। मतलब वहाँ पे तुम बड़ी से बड़ी गाड़ियाँ उन लोग उन लोगों के पास होती है, सब है। बाकी मेजर पॉपुलेशन जो है ना वो नॉर्मल उसके अंदर ही रह रही है, वो वो गालियाँ निकालती है पुतिन को, कि हाँ ये है वो है, ये क्यों करता है वो है, लाइक वो उनके हिसाब से वो है ना डिक्टेटरशिप है कि अपना है। ऑल्दो कहते हैं कि लाइक इलेक्शन वहाँ होते हैं बट वो अपने उनके अलग तरीके के,
हाँ वो तो अपने हिसाब से करा लेते होंगे,
वो चेंज नहीं हो सकता ना, पुतिन अब हट नहीं सकता
तो उसके अपने मज़े हैं। तो
लेकिन वो अलग ही दबंग बंदा है भाई, मतलब
अच्छा भाई ये पीयूष भाई का सवाल है, रशियन का दाम रशिया में क्या है?
तो <laughs>
ये इसी का सवाल है।
तो लाइक इसका मैं बता दूँ,
और तुम्हारे किसी दोस्त ने लिए वो एक्सपीरियंस बताओ।
तो चार दोस्त थे, लाइक छः, हम लोग छः दोस्त इंडियंस थे, जिसमें चार लोगों का प्लान बना कि करना है कुछ ना कुछ ऐसे।
ठीक है
तो लाइक हम उस हम लोगों ने एक रशियन, मतलब एक वो है ना लाइक फ़ोन मिला हो तो वो लोग तो रशियन में बात करते थे, हम इंग्लिश में बोलते उनको समझ कुछ आता नहीं था। तो हमने एक रशियन बंदे को, उन लोगों ने पकड़ा रशियन बंदे को कि यार तू हमारे को ना सेटिंग दिलवा दे, तू चार लड़कियाँ बुलवा दे घर, ये वो उसे जो हमने अपार्टमेंट रेंट करा होता उसमें तू बुला दे चार लड़कियाँ। तो दो हज़ार रुपये का प्राइस था, दो हज़ार रुपये लिया था सबने, और पाँच पाँच सौ रुपये लिया था टैक्सी के, तो पच्चीस सौ रुपये सबका एक एक का पड़ा, ठीक है। तो वो चार लड़कियाँ आई ये लोगों में से, तब लाइक ये है कि ये चीज़ मैंने देखी अपने सामने होते हुए, बट मैं था किचन के अंदर।
ठीक है,
तो एक बंदे ने एक बंदा लेकर गया, जैसे लाइक ये ड्राइंग रूम हमारा था ना, तो ड्राइंग रूम में एक सोफ़ा कम बेड पड़ा था, उसके सामने एक बेड पड़ा था और एक कमरे में दो बेड पड़े थे। तो एक गया उधर, एक गया उधर, एक गया उधर, एक गया उधर, मतलब चारों एक ही टाइम के ऊपर शुरू हो गए।
अरे भाई,
तो उसमें अब एक लड़का लाइक आगरा का था, बड़ा शरीफ सा लाइक बंदा, उसने आज तक भी ऐसा कुछ किया नहीं। और वो बेचारे का लाइक खड़ा ना हो वो बंदे के बाद उसको उसकी टेंशन, वो भाई
अरे अरे
ये बात तुम्हें कैसे पता? उसने अलग से
अरे वो चिल्लाई जा रहा था कि भाई मेरा तो हो नहीं रहा।
वो कमरे में ही तो चल रहा था मैं।
सारे एक ही तो कमरे में तो बता रहा, किचन में हम दो बंदे किचन में थे, ठीक है, ये सब हो उधर ही रहा है। लाइक अब छप लाइक कोई वहां से कोई चिल्ला रही है, वहां से एक चिल्ला रही है, वहां से एक को कुछ मजा आ रहा है, यहाँ से ये चिल्ला रहा है कि भाई मेरे को तो हो ही नहीं रहा कुछ, मेरा खड़ा नहीं हो रहा, मेरा खड़ा नहीं हो रहा उसको।
भाई भाई बताओ, वो सोच रहा होगा मैंने पैसे दिए यार, ये क्या हो रहा है।
तो भाई पीयर प्रेशर में आके वो लाइक एक तो वो है ना पीयर प्रेशर समझ ले, सामने हो सब सब रहा है। अच्छा एक उसको ये था कि लाइक उसकी आ थोड़ी सी हेल्दी गई थी, तो उसको एक उस चीज़ का भी था कि भाई मेरी बहुत ज़्यादा मोटी आ गई है, तो लाइक वो उन सबकी सुंदर है, मेरी वाली सुंदर है नहीं।
तो वो तो लेकिन उस उन्होंने ऐसा सिस्टम नहीं कि फोटो वोटो देख के
फोटो नहीं, फोटो मतलब ये वो है, बता रहा हूँ ना कि एक रशियन ने फ़ोन करके उसने बोला, एक लड़की से बात कर, उसने बोला कि ऐसे ऐसे करके है तू और अपने उसको लिया, ठीक है। तो उसने एक ही बंदी से जस्ट बात करी और वो वही लाइक लिया अपने दोस्तों वोस्तों को।
खुद से ले आई।
तो लाइक ये वो एक सारे कमरों में लगे हुए हैं, एक एक कमरे,
एक बंदे का खड़ा नहीं हो रहा है, बाकी का एक्सपीरियंस बढ़िया था वो बता रहे बाद में।
बाकी सबका एक्सपीरियंस अच्छा था।
तो कितनी देर रुकी वो?
मतलब यार इन लोगों का एक एक शो वो था उसका शॉर्ट का।
किसी दोस्त की ऐसा भी था कि लड़ाई सी हो गई हो,
भाई ये पार्टी वार्टी नहीं करते, पार्टी वार्टी करो उसके बाद तू पागल है।
बहसबाजी सी हो गई पैसों को लेके, पैसों को लेके
साले इंडिया का जीबी रोड है क्या पागल?
ये चाह रहा है कोई तैशबाजी कर रहा हो, बदमाशी और कोई लड़ाई।
थोड़ी कर रहा हूँ कि मैं तो पच्चीस सौ नहीं तेईस सौ ही।
साले पीयूष गुजर टाइप का है, पैसे दे के राजी नहीं है।
अबे ये तेईस थोड़ी बोलेगा, ये तो ये तो तीन सौ वाला है।
<laughs>
ए देख लो यार कुछ हो जाए, कम कर लो थोड़े।
हाँ
क्या था, क्या बता रहा था,
हाँ तो उन बाकी तीनों का बढ़िया एक्सपीरियंस रहा, एक बंदे का बेचारे का पोपट हो गया।
पोपट हो गया बस बस।
अरे भाई और क्या है russia में घूमने वूमने लायक या कुछ कोई ऑडियंस के लिए वैल्यू?
भाई, ऐसा भी है कि पुलिस वुलिस ने पकड़ा हो कभी?
मतलब लाइक मेरे को नहीं, बट हाँ लाइक नॉर्मली पकड़ लेते हैं, मतलब लाइक पकड़ते नहीं, मतलब पूछ लेते हैं कि हाँ लाइक आप क्या कर रहे हो, आपका पासपोर्ट क्या है। पासपोर्ट एक ये चीज़ है कि वो बोल देते हैं, लाइक जब हम लोग इमिग्रेशन में हुए थे ना, उन्होंने ये बोल दिया था कि अपना पासपोर्ट अपने साथ सारा सारे टाइम रखना, ये मत बोलना कि कमरे में रखा है ये वो,
अपने साथ रखना।
पार्टीज वार्टीज में मतलब लेके जाना है?
लेके चलना है सारा, मतलब वो अपना ध्यान मतलब रखो, ठीक है। और कुछ कुछ जगहों पर ना एंट्री भी पासपोर्ट के उस पर ही मिलती है, लाइक कुछ कुछ एरियाज़ के अंदर, तो लाइक ये है। बाकी वहाँ पर लाइक जो नॉर्मल घूमने का आइस स्केटिंग का बहुत है उन लोगों को, मतलब वहाँ पे विंटर ओलंपिक्स बहुत ज़्यादा हैं, तो आइस स्केटिंग मतलब जिस जगह मैं गया था तो आइस स्केटिंग वहाँ पे बहुत होती है। वहाँ पे लाइक छोटे उससे बच्चे आइस स्केटिंग शुरू हो जाते हैं, तो लाइक एक वो था हम लोगों ने आइस स्केटिंग मतलब एक्सपीरियंस था, वो अच्छा था।
अच्छा, और क्या था?
बाकी वहाँ पे यार म्यूजियम वगैरह है अपना, ये लोग रशियंस ना अपने आप को अपनी आर्मी को ये चीज़ को बहुत शोकास करते हैं। वहाँ पे टैंक वैंक ना ऐसे गार्डन में टैंक वैंक पड़े रहते हैं उन लोगों के, तो लाइक मेनली उनको ये है कि अपना आर्मी को बहुत ज़्यादा वो लोग वो करते हैं, प्रमोट करते हैं। वो ये कि वो वो कहते हैं कि वो चाहे लोग भी जब उधर आए ना तो वो देखें कि भाई हाँ एक्चुअली में russia कितना मतलब लाइक पावरफुल है। बाकी बाकी russia में एक है कि यूक्रेन की बात नहीं कर सकते, तब भी उस टाइम पर भी यही था। ऑल दो लैंग्वेज चाहे सेम बोलते हैं दोनों, बट वो बोलेंगे कि हम रशियन बोलते हैं, वो अपनी बोलेंगे हम यूक्रेनियन बोलते हैं, बट लैंग्वेज सेम है दोनों की। जैसे वही है कि ये इंडिया पाकिस्तान की समझते सब हैं एक दूसरे की बातें, बट लेकिन ये है कि एक दूसरे के साथ वो है लाइक मतलब लड़ाई तो
अच्छा हाँ हाँ हाँ।
और भाई वैसे घूमने के लिए क्या लोकल ट्रांसपोर्ट होता है, कैब वैब या ऊबर?
नहीं नहीं लाइक ऊबर वगैरह है सब है वहाँ पर, बट वो सब चीज़ें एक्सपेंसिव हैं। मतलब लाइक जैसे नॉर्मली जैसे अब इंडिया के हिसाब से तो कैब्स वगैरह एक्सपेंसिव हैं, वहाँ पर नॉर्मल छः सौ सात सौ रुपये छोटी छोटी ड्राइव्स इतने की आ जाती हैं। तो मोस्टली वहाँ पे लोग आपका जैसे जहाँ मैं था वहाँ पे तो ये मेट्रो भी नहीं थी, वहाँ पे अपना नॉर्मल बसेस लाइक मर्सिडीज़ की बसेस होती हैं, इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मर्सिडीज़ के आप अपनी बस में बैठो, लाइक उनका रेट फिक्स होता है तीस रुपये, किसी का बीस रुपये, बस वो चाहे आप अगले स्टेशन पर उतर जाए चाहे आप बिल्कुल एंड स्टेशन पर उतरो, तो वो उनका वो फिक्स प्राइस।
रात में तो बंद हो जाते होंगे एक टाइम,
मतलब लाइक फिर भी नहीं, ऐसा नहीं है, मतलब चलता है, लाइक ये नहीं है कि वो है मतलब लाइक बिल्कुल सब कुछ बंद हो जाता है, ऐसा नहीं है। लाइक नाइट लाइफ वहाँ पर है।
और उधर मॉल्स वगैरह भी जल्दी बंद हो जाते हैं ऐसे छः बजे?
नहीं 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 यार ऐसा नहीं,
मॉल्स वॉल्स है, गए थे तुम?
मॉल्स वगैरह लाइक है सब है वहाँ पे, हर टाइप का, लाइक जहाँ ऊफा में भी
और वहाँ नॉर्मली ब्रांड्स है जैसे इंडिया में?
हाँ लाइक मतलब वो क्या है वहाँ पे हर टाइप का है, जैसे छोटा सा छोटा ब्रांड भी अपने लोकल अपने लोकल ब्रांड भी हैं, और लाइक वो जो एम्पोरियो वगैरह टाइप वाला मॉल भी है वहाँ पर, लाइक अच्छे से सारे सारे बड़े से बड़े ब्रांड वगैरह।
बढ़िया भाई। अब अब कब जा अब कब जा रहे हो घूमने अगला?
अगला भाई अगर जाना तो सेंट पीटरबर्ग जाना है। लाइक वो सब कहते हैं रशिया में मेन वो चीज़ सुंदर है वहाँ पे। I guess कुछ एक टाइम आता है जिसके अंदर वो सारा टाइम आता है, I guess सारा टाइम दिन ही रहता है चौबीस घंटे, या फिर सारा टाइम दिन रात ही रहता है, वो मुझे कंफर्म नहीं है। सेंट पीटरबर्ग कहता है सबसे ज़्यादा सुंदर है। बाकी अब तो शादी हो गई तो ज़्यादा, हाँ तो बैंकॉक में जाके कुछ नहीं किया तो वो ही है तो फिर
<laughs> हाँ,
<laughs> सही बात है भाई। चलो,
एक दिन बैंकॉक का भी करते हैं आपके साथ, वो भी दे देना थोड़ी।
चलो तो फिर भाई। <laughs> Alright guys, if you guys are planning to go to Russia, आशा करते हैं आप लोग को थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मिल चुकी है, बढ़िया।
पीटर्सबर्ग और मॉस्को सिटी रिकमेंडेड है, बाकी आपको
जो बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोग को मिली गई है रशिया के हिसाब से, वहाँ के कितना चीप है, कैसे है, कहाँ कितने कैसे ट्रैवल करना है, पार्टीज कैसी होती हैं। अगर मज़ा आया तो भाई लाइक
घूमने के लिए भी सस्ता ही है।
सही है।
कमेंट कर दो एंड मज़ा आया तो सब्सक्राइब भी कर देना। अमन भाई कुछ last words Baba?
Like share comment subscribe.
<laughs> चलो जी, ओके बॉय।
कैसे आप अपने खुद का पॉडकास्ट कोर्स शुरू करके बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। तो इसीलिए हम आपके लिए लेकर आए एक पॉडकास्ट का कोर्स, जिसमें हम आपको डिटेल में बताएंगे कि पॉडकास्ट शूट कैसे होता है, उसमें क्या इक्विपमेंट्स चाहिए होती हैं, वो एडिट कैसे करना है, गेस्ट को इनवाइट कैसे करना है, और सबसे ज़रूरी बात, इस सब से पैसा कैसे बनाना है। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जो आपको हमारी वेबसाइट पर लेकर जाएगी, जहां एक इंट्रो वीडियो है जिसमें हमने डिटेल में बताया कि इस कोर्स में क्या क्या होने वाला है, क्या क्या हम आपको सिखाएंगे। जाओ उस वीडियो को देखो और अपने आप को उस कोर्स के लिए रजिस्टर करो। एक नई शुरुआत आपका इंतज़ार कर रही है, आपके रजिस्ट्रेशन का इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं, बाय बाय।